हेई गाईज इस मी भागेश एंड यू आप वाचिंग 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 वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप VMware Workstation 15.0.2 के अंदर काले Linux 2018.4 को कैसे दो मिनिट के अंदर इंस्टोल कर सकते हैं तो गैस सिंपली आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है और जो लिंक आपको दी गई है वहाँ पर आपको क्लिक करना है तो guys जैसे आप video के description में दीगरी link के उपर click करते हैं तो आप यहाँ से इस तरह से website के उपर आ जाओगे और website पे से आप professional version को बड़ी आसानी से without registration की यह download कर सकते हैं अगर आपको VMware को officially VMware की website से download करना है तो वहाँ पे आपको registration करना होगा पर यहाँ पे मैंने जो website दी है वहाँ से आप directly one click में download कर सकते हैं तो guys यहाँ से आप अपने choice के according इसे download कर सकते हैं तो फिल्द हाल में यहाँ यहाँ पे Windows 64 bit को download करने वाला हूँ तो guys इसका size approximate 512 MB है तो यह depend करता है आपकी internet speed के उपर तो guys यहाँ पे आपने देखा कि यह मेरे अंदर download हो चुका है तो यह आपकी internet speed के उपर depend करता है तो guys इसा download होने के बाद आपको यहाँ से simply open करना है तो guys यहाँ पे VMware को download करने के बाद हम download करेंगे काले Linux को तो काले Linux की image file को download करने के लिए आपको काले Linux की official website पे चले जाना है लिंक वीडियो के description में है तो वहाँ पे आपको नीचे bottom में आना है और आपको यहाँ से directly image नहीं download करना है आप यहाँ पे देख सकते हैं काले Linux 64 bit VMware के लिए एक अलग से आपको 7 zip file देखने को मिल जाती है तो आप simply आपको पूरा एक project मिल जाएगा तो आपको उसे वहाँ से simply VMware में जाके open करना है तो यहाँ पे आपको एक readymate install हुआ VMware के अंदर काले Linux देखने को मिल जाता है तो simply आपको यहाँ पे आपनी choice के according 64 bit या तो 32 bit को य offensive security download page के उपर चले जाना है तो अगर आपको काले Linux की VMware के लिए images download करना है तो आप यहाँ पे click कर सकते हैं या तो फिर अगर आप virtual box use कर रहे हैं तो आप यहाँ पे click कर सकते हैं बट हम यहाँ पे VMware को use में ले रहे हैं तो guys यहाँ पे आपको total 2 option देखने को मिल जाता है या तो अफ यहाँ पे directly क्लिक करकर download कर सकते हैं तो यहाँ पिर अगर आप इसे torrent के थ्रू डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप torrent के थ्रू भी download कर सकते हैं तो मैं यहाँ पे recommend करूंगा कि आप directly यहाँ से download कर लें तो यह भी yeहाँ पे dependent करता है आपकी internet speed के उपर तो यहाँ पे total इसका साइज है 2.5 गिगाबाइट तो यहाँ पर यह डाउनलोड हो चुका है तो डिपेंड करता है आपकी इंटरनेट स्पीड के उपर तो गैस यहाँ पर आप देशे की देख सकते हैं कि मैं काली लिनक्स की इमेज फाइल यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है तो इससे आप आपको डाउनलोड को डाउनलोड किया और यहाँ पर दोणो डाउनलोड होने के बाद हमने यहाँ यहाँ पर को open किया आप देख सकते हैं कि आपको simply next next करना है और यहाँ पर आपको इसे install करना है तो guys यहाँ पर यह setup completely install हो चुका है और इसे यहाँ से मैं finish के उपको click करता हूँ तो guys यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब यहाँ पर VMware Workstation का logo show हो रहा है तो guys यहाँ पर आपने जो download किया है वो VMware का professional version है और professional version आपको कभी भी free में नहीं मिलता तो यह यहाँ पर आपको trial period के base पे कुछ दिनों तक free में service देगा तो कुछ time के बाद आपको यहाँ पर license की को enter कर करके की मांग सकते हैं तो guys यहाँ पर हमें आपको directly की share नहीं कर सकता क्योंकि यह YouTube की guidelines के against होता है तो guys यहाँ पर आपको enter license की में जाके की को copy करके simply यहाँ पर paste करना होगा तो guys यहाँ यहाँ पर मेरे अंदर मैंने already license fee को enter करके रखा है तो इसलिए यहाँ पर status में license show हो रहा है तो अब हम बात करते हैं कि काले Linux को आप कैसे यहाँ पर enter कर सकते हैं तो guys यहाँ पर आप देख सकते हैं कि VMware को जैसे ही आप first time open करोगे तो आपको इस तरह से देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर हमें जाना है open virtual machine में क्योंकि हमारे पास already virtual machine की file created है तो इसे यहाँ से हमे open करना है आपको चले जाना जहां पर आपने काले Linux फाईल को as track किया है तो यहाँ पर जैसे यह आप folder के अंदर जाते हैं तो आपको .vmx extension की file देखने को मिल जाती यहता तो इसे आपको यहाँ से select करके open करना है तो जैसे यह आप यहा पर इसे open करते हैं तो आपको यहाँ प कर सकते हैं बट यहां से मैं आपको recommend करूंगा कि आप अपने system के requirement के according इसे एक बार setup कर लीजे तो memory के अंदर आपको जितने RAM चाहिए आप यहां से इसे allocate कर सकते हैं तो मैं इसे 4GB RAM allocate करता हूं और processor के अंदर इसे 1 रेना देता हूं और number of course को मैं 2 कर देता हूं इतना होने के ब लिए आपको यहां पे username और password पूझे का तो आप यहां पे username में root एंटर कर सकते हैं और password में 2 इंटर कर सकते हैं तो इसे simply यहां से मैं turn on करता हूं तो guys यहां पे यह start हो चुका है और username के लिए आपको पूझ रहा है तो हमने जैसे की थोड़े टाइम पे लिए देखा कि username root था और password TOR2 था तो यहां पे यह successfully login हो चुका है तो guys यहां पे अगर आपको full screen करना है तो आप यहां पे enter full screen more के उपक्लिक करके screen को full कर सकते हैं के अंदर setup कर सकते हैं तो guys अगर आपको इसके बहार आना है तो Ctrl Alt को press करना है तो इस तरह से आप यहां से इसे बहार निकल सकते हैं तो गैस इस तरह से आपको simply virtual machine की file को download करना है ना कि आपको image file को download करना है तो अगर आप image file को download करते हैं तो आपको पूरा installation करना होगा और installation में आपका काफ़ी time चला जाता है तो यहाँ पे आपको VMware की directly file को download करना है और इसे इस तरह से open करना है home में जाके तो guys I hope कि आपके लिए वीडियो helpful रही होगी अगर वीडियो helpful रही तो इस वीडियो को कीज़े like हो सकते हैं इसे कीज़े अपने दोस्तों के साथ share और अगर आपको आने वाले time में और वीडियो देखने हैं इस channel के उपर इस channel को कीज़े subscribe मैं मिलता हूं को भी वीडियो में तिल देन गुडबाई इस बागेश साइनिंग ओफ